नमस्कार, Mumbai Mahanagar के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं ब्रजेश रघुवंशी। आज बात टीम इंडिया की। जी हां, वनडे वर्ल्ड कप में बस अब कुछ ही महीने बाकी हैं, जिसके लिए टीम को तैयार किया जा रहा है। लेकिन इसी बीच सवाल ये है कि क्या रोहित विराट का T20 career खत्म हो गया है? ये हम नहीं कह रहे हैं, ये पिछले आंकड़े बता रहे हैं। और अभी हाल ही में वेस्टइंडीज के खिलाफ T20 सीरीज के लिए हुए टीम इंडिया का ऐलान बता रहा है। दरअसल नए Chief Selector Ajit Agarkar ने वेस्टइंडीज दौरे के लिए हार्दिक पांड्या की कप्तानी और सूर्य कुमार यादव की उप कप्तानी में T20 टीम का ऐलान कर दिया है। इस टीम से virat kohli और वनडे टेस्ट टीम के नियमित कप्तान rohit sharma को ड्रॉप कर दिया गया है। वेस्टइंडीज के खिलाफ होने वाली इस T20 सीरीज में कई वर्तमान खिलाड़ियों को बाहर कर दिया गया है, तो कई नए चेहरों को मौका मिला है और जिनकी उम्मीद थी उनको मौका नहीं दिया गया है। ऐसे में इस सिलेक्शन ने सभी को हैरान कर दिया है और साथ ही BCCI के नए एक तरफा कम्युनिकेशन पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं। जी हां, वेस्टइंडीज के खिलाफ T20 सीरीज के लिए हुए टीम इंडिया के सिलेक्शन में संजू सैमसन की वापसी हुई है, तो वहीं आईपीएल के स्टार बल्लेबाज रिंकू सिंह के सेलेक्ट न होने पर सवाल उठे हैं। वैसे अजीत आगरकर ने जो टीम घोषित की है उससे साफ है कि अब BCCI का फोकस 2024 में होने वाले T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम तैयार करना है। पिछली बार की कुछ T20 टीमें देखी जाएं तो लगातार कमान हार्दिक पांड्या को सौंपी जा रही है। नई टीम में यशस्वी जायसवाल, तिलक वर्मा और मुकेश कुमार जैसे नए चेहरे शामिल हैं। अब संजू सैमसन की टीम में वापसी हुई है। न्यूजीलैंड के खिलाफ जनवरी फरवरी में हुई सीरीज में राहुल त्रिपाठी, दीपक हुड्डा, पृथ्वी शॉ, जितेश शर्मा, वाशिंगटन सुंदर, शिवम मावी शामिल थे, लेकिन ये सभी छह खिलाड़ी भी टीम से बाहर हो गए। अब बात BCCI के एक तरफा कम्युनिकेशन पर उठ रहे सवालों पर। जी हां, हाल के दिनों में टीम सिलेक्शन को लेकर विस्तार से कोई जानकारी नहीं दी जाती है और ना ही BCCI कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है जहां सीधे तौर पर सवाल जवाब किए जा सके। इस सिलेक्शन ने सभी को हैरान किया और साथ ही BCCI के नए एक तरफा कम्युनिकेशन पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं।
टीम में भी मेल के माध्यम से ये बता दिया गया कि कौन खिलाड़ी कैरेबियाई दौरे पर जाएंगे और किसे आराम दिया गया है। इस टीम के सिलेक्शन का पैमाना क्या था, किसे प्लेयर्स को एंट्री मिली है, ऐसे कई सवाल हैं जो न सिर्फ वेस्टइंडीज दौरे पर गई टीम इंडिया को लेकर है, बल्कि पिछले कुछ सालों से bcci का ढुलमुल रवैया भी दिख रहा है। अब सबसे अहम बात, क्या रोहित और कोहली का T20 करियर खत्म हो गया है? जी हाँ, भारतीय क्रिकेट टीम के नियमित कप्तान rohit sharma और virat kohli आखिरी बार 2022 में खेले गए T20 world cup में खेलते नजर आए। उसके बाद से दोनों ही किसी भी इंटरनेशनल T20 series में नहीं खेले और अभी भी वेस्टइंडीज के खिलाफ होने वाली T20 series से भी दोनों को बाहर रखा गया है। ऐसे में क्या यह माना जा सकता है कि bcci ने भविष्य का सोचते हुए कोहली और रोहित को T20 से बाहर रखने का फैसला कर लिया है? आखिर इन सवालों के जवाब कैसे मिलेंगे? कौन बताएगा कि किस खिलाड़ी का सिलेक्शन किस पैमाने के आधार पर किया गया है? कौन बताएगा कि किस खिलाड़ी को क्यों आराम दिया गया है और किस खिलाड़ी को क्यों बाहर रखा जा रहा है? ये bcci का एक तरफा कम्युनिकेशन ही है जो इस तरह के सवालों को जन्म देता है। आप इस बारे में क्या कहना चाहते हैं, हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखें।